नमस्कार दोस्तों फिल्मी टसन यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे राज कुमार और गोविंदा के अभिने सजी फिल्म जंगबाज के बारे में और जानेंगे फिल्म से जुड़े कुछ हंसुने फैक्ट जंगबाज ये क्राईन एकसंट ड्रामा फिल्म है जिसे 16 जूर 1989 को रिजिश किया गया था फिल्म के निर्माता है प्राणलाल महता और फिल्म को निर्देशित किया है मिहुल कुमार ने फिल्म की पड़कता लिखी है नुसरत सयद ने पता संग्वाद लिखे है यनुवर खान ने और फिल्म के कहानी लिखी है मिहुल कुमार ने फिल्म के मुक्य भुमिका में नजर आये थे राजकुमार, गोविंदा, मन्दाकिनी, मौसमी चटरजी, राजकिरन, डैनी डैन जोकपा, प्रेम चोपडा, शर्ती कपूर, अरूडा इरानी, गुलसन ग्रोवर, तेज सप्रू, सुधीर, दिने सिंगू, और विका सानन्द फिल्म में गीत और संगीत रविंद्र जैनका है, फिल्म के एलबम में टोटल साथ गाने हैं, जिन्हें अपनी मधूर आवाज में गाया है, महेंद्र कपूल, आसा भोसले, मुहम्मद अजी, कविता किर्श्म मूर्ती, हेम लता और रिखा राव, फिल्म को IMDB के ओर से 10 में से 5.6 की रेटिंग मिली हुई है, और 65 प्रतिसत गूगल यूजर ने पसंद किया है, दोस्तों बता देते हैं, फिल्म से जुड़े कुछ हंसुने फैक्ट के बारे में, फैक्ट नमबर 1, साल 1987 में रिलीज हुई मेहुल कुमार द्वारा निर्देशित फिल्म, मरते दम तक जंगबाज और तिरंगा सामील हैं, जो तीनों फिल्में सफल रहीं, फैक्ट नमबर 3, राजकुमार जंगबाज के लिए अपना पूरा काम खतम करने के बाद, इलाज के लिए विदेश चले गए, जाने से पहले राजकुमार ने मेहुल कुमार से कहा कि वे अपना तीसरा प्रजेक्ट तयार रखे, जब वह वापस आएंगे, तो इसकी सुटिंग शुरू कर देंगे, मेहुल कुमार ने तिरंगा पर काम किया, और सुटिंग तब सुरू हुई, जब राजकुमार विदेश से लोटे, फैक्ट नमबर 4, एक बार सेट पर राजकुमार ने गोवि पिंदा को काफी बुरा लगा, दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, सेयर करें, और फिल्मों से जुड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, मिलते हैं किसी और वीडियो में